हेलो स्टन्स आईए श्टार्ट करते हैं अंतस रावी गरंतियों के बारे में तो अंतस रावी गरंतिया मैं पहला गरंति श्टार्ट कर रहा है हाइपो थेलमस के बारे में आप ध्यान से समझेगा हाइपो थेलमस क्या होता है हाइपो थेलमस जो है जैसा कि आप जानते हैं क हाइपोथेलमस जो है वो डाई इंसेफलान अर्थात अग्रमस्तिस्क पस्च का आधार भाग होता है और यह शरीर के विभिद प्रकार के कारियों का नियंत्रण करता है हाइपोथेलमस जो है वो डाई इंसेफलान अर्थात अग्रमस्तिस्क पस्च का आधार भाग होता है और यह शरीर के विभिद अलग अलग प्रकार के कारियों का नियंत्रण करता है इसमें हार्मोन का उत्पादन करने वाली कई तंत्र का स्रावी कोशिकाएं होती है जिनें निकली कहते है तो हाइपोथेलमस में हार्मोन का उत्पादन करने वाली कई तंत्र का स्रावी कोशिकाएं होती है जिनें निकली कहा जाता है ए हार्मोन प्यूस ग्रंथ से स्रावित होने वाले हार्मोन के संसलेशन और स्राव का नियंत्रड करते हैं हाइपोथेलमस से निकलने वाले हार्मोन जो हैं वे प्यूस ग्रंथ से स्रावित होने वाले हार्मोन के संसलेशन और स्राव पर नियंत्रड करते हैं हाइपो थेल्मस से स्रावित होने वाले हार्मोन दो प्रकार के होते हैं हाइपो थेल्मस से निकलने वाले हार्मोन जो है वे दो प्रकार के होते हैं मोचक हार्मोन और निरोधी हार्मोन मोचक हार्मोन किसे कहेंगे मोचक हार्मोन वे हार्मोन होते हैं जो प्यूस ग्रंथ से हार्मोन के स्राव को प्रेरित करते हैं जबकि निरोधी हार्मोन वे हार्मोन होते हैं जो प्यूस ग्रंथ से हार्मोन को रोकते हैं ठीक है आप पढ़ रहे हैं अंतर स्रावी ग्रंथ के बारे में जिसमें आपको पहला पढ़ाया जा रहा है हाइपोथेलमस के बारे में आपको बताया गया कि हाइपोथेलमस जो है वडाइन से फलान अर्थात अग्रमस्तिस्क पस्य का आधार भाग होता है और यह सरीर के बिभिद प्रकार के कारियों का नियंतरन करता है इसमें हार्मोन का उत्पादन करने वाली कई तंत्रिका स्रावी को सिखाएं होती है जिन्हें निकली कहते है ए हार्मोन प्यूस ग्रंज से स्रावित होने वाले हार्मोन के संसलेशन और स्राव का नियंत्रल करते है हाइपोथेलमस से स्रावित होने वाले हार्मोन दो प्रकार के होते हैं पहले हार्मोन को मोचक हार्मोन करते हैं दूसरे को निरोधी हार्मोन करते हैं मोचक हार्मोन जो प्यूस ग्रंथ से हार्मोन के स्राव को फ्रेद करते हैं जबकि नूरधी हर्मोन जो Puse-Grainth से हर्मोन को रोखते हैं उदारण हाइपो थेलमस से निकलने वाला गोनेडोटॉफिन मुक्तकारी हर्मोन के शृव Puse-Grainth में गोनेडोटॉपिन हर्मोन के संसलेशन और श्राव को प्रेज करता है ठीक है? अच्छै? प्यूस ग्रंथी से जो स्राव है गनेडोट्राफिन हार्मोन के संसलेशन और स्राव को प्रेद करता है तो गनेडोट्राफिन मुक्तकारी हार्मोन जो है प्यूस ग्रंथी से हार्मोन के स्राव को प्रेद करने का काम करता है हाइपो थेलमस से निकलने वाला गुनाइडो ट्रॉफिन मुक्तकारी हार्मोन के स्राव जो है प्यूस ग्रंथी में गुनाइडो ट्रॉफिन हार्मोन के संसलेशनर यह स्राव को प्रिरित करते हैं जबकि वहीं दूसरी ओर हाइपो थैलमस से ही स्रावीत सुमैटो इस्टेटीन हार्मोन प्यूस ग्रंथ से बृध्धी हार्मोन के स्राव का रोधक होते हैं ठीक है तो एक तरफ आप देख रहा है कि हाइपो थैलमस से निकलने मला जो गुनाइटो ट्रॉफिन मुक्तकारी हार्मोन है यह प्यूस ग्रंथ से गुनाइटो ट्रॉफिन हार्मोन के संसलेशन और स्राव को फ्रिद कर रहा है बढ़ा रहा है जबकि वहीं दूसरी ओर हाइ आवीद स्वाईटो इस्ट्रॉफिन हार्मोन है यह प्यूस गरंथ से ब्रिद्णी हार्मोन के स्राव का रोधक है रूकने का काम कर रहा है यह हार्मोन हाइपो थैलमस की तंतरी कोशिकाओं से आरंब होकर तंत्री काच्छ होते हुए तंत्र का सिर्या परमुक्त कर दिये यहार्मोन है यह हाइपो थैलमस की तंत्रिको शिकाएं से प्रारंब होकर तंत्रिकाच होते हुए तंत्रिका सिर्या पर्मुक्त कर दिए जाते हैं यह हार्मोन निवाही का परिवहन तंत्र द्वारा प्यूस गरंथी तक पहुँशते हैं और अगर प्यूस गरंथी के कारेओं का नियमन करते हैं पस्ट प्यूस ग्रंथी का तंत्रकी नियमन जो पस्ट प्यूस ग्रंथी है उसका जो तंत्रकी नियमन है वो सीधे हाइपोथेलमस के अधीन होता है पस्ट प्यूस ग्रंथी का तंत्रकी नियमन जो है सीधे हाइपोथेलमस के अधीन होता है जबकि अग्र प्यूस ग्रंथी का नियमन जो है वह हार्मोन निवाई का परिवन तंत्र द्वारा प्यूस ग्रंथी तक पहुशते हैं और अग्र प्यूस ग्रंथी के कारियों का नि जिसके दो भाग हैं अग्र प्यूस ग्रंति और पस्ट प्यूस ग्रंति का कंट्रोल आप देखें सीधे हाइपोथेलमिक तंत्र कोशिकाओं के द्वारा हो रहा है और हाइपोथेलमस यह है यह आपका हाइपोथेलमिक हाइपोथेलमिक तंत्र कोशिकाओं है और यह हिस्सा जो है हाइपोथेलमस है इसको कंट्रोल कर रहा है हाइपोथेलमस का देखें यह जो है अग्र प्यूस ग्रंति को कंट्रोल करने का काम कर रहा है जब यह जो है पस्ट प्यूस ग्रंति को कंट्रोल करने का काम कर रहा है ज जबकि यह जो तंत्रिका को सिकाएं हैं यह पस्प्यूस ग्रंती को डाइरेक्ट कंट्रोल कर रही हैं। इस तरह से आपने हाइपोथेलमस के बारे पढ़ा कि हाइपोथेलमस क्या होता है। हाइपोथेलमस जो है वो अडायन से फलान अर्थात अग्र मस्तिस्त पस्त का अधार भाग है और यह सरीर के विविद कारियों का नियंत्रण करता है इसमें हार्मोन उत्पादन करने वाली कई तंतिर का स्रावी कोशिकाय होती है जिन्हें निकली करते हैं यह हार्मोन प्यू करकार के होते हैं मोचक हार्मोन और निरोधी हार्मोन मोचक हार्मोन जो प्यूस ग्रंथ से हार्मोन के स्राव को प्रेद करते हैं और निरोधी हार्मोन जो प्यूस ग्रंथ से हार्मोन को रोखते हैं जैसे हाइफोथेलमस से निकलने माला गुनाइडोट्रोफिन मुक्तका कारी हार्मोन के स्राव प्यूस ग्रंथि में गुनेडोट्रापिन हार्मोन के संसलेशन और स्राव को प्रेडित करता है जबकि वहीं दूसरी ओर हाइपोथेलमस से ही स्रावित सुमैटोइस्टेटीन हार्मोन प्यूस ग्रंथि से बृध्धी हार्मोन के स्राव का रोधक होत यह हार्मोन निवाई का परिवन तंत्र द्वारा प्यूस ग्रंथ तक पहुंचते हैं और अगर प्यूस ग्रंथ के कारियों का नियमन करते हैं तो अगर प्यूस ग्रंथ के कारियों का नियमन नियमन जो है हार्मोन निवाई का परिवन तंत्र द्वारा पहुंचकर करता है ज भी जूल नहीं है कोष्छं